जैमा मतंगी मेरे प्रिया सादको और दर्शको आज एक और सोयम सिद्ध मंत्र लिकर आप सभी के सामने उपस्तित हुआ हूँ आज का ये जो मंत्र है ये भी बहुत ज़्यादा खास है क्योंकि इस मंत्र के लिए हमारे कई सारी वीडियो में कमेंट्स आये थे कि गुरुजी टोनी को भगाने का या उसको काटने का मंत्र दीजिए आज का ये जो मंत्रे है किस तरह से प्रयोग में लेना है वो मैं आपको आगे बताओंगा लेकिन पहले ध्यान से सुने कि आप जो वीडियो देखते हैं इसको skip करके मत देखिए मतलब फारवर्ट करके मत देखिए पूरा वीडियो ध्यान से सुनेंगे तभी आपको समझ में आएगा आप अगर बार-बार कमेंट करके पूछेंगे गुरु जी इसका क्या करे उसका क्या करे तो हम बताएंगे नहीं ये याद रखिए अब जैसे कल मैंने एक वीडियो बनाया था चंद्रहास वीडियो का उसमें कुछ चीजे थी जो मैं बता चुका था लेकिन फिर भी लोग पूछ रहे तो इसमें मैं बता देता हूँ जैसे चंद्रहास अस्त्र के समय जो सर के उपर जो एक लिटर पानी रखते है वो पानी का क्या करना है वो इसनान करने के जल में मिला के इसनान करना है और जो चंद्रहास अस्त्र सिद्ध करना है तीनो लकडी का तो तीनो लकडी को आपस में एक साथ जोड़ कर तार से बानना है यह याद रखिएगा तो चलिए अभी आगे का वीडियो हम चालू करते हैं आगे के वीडियो के बारे में मैं अभी आपको जानकरी बताने जा रहा हूँ आज का जो वीडियो है यह है टोनी को भगाने का टोनी वीद्या जो है इधर बहुत ज़्यादा फेमस है चतिसगर जारखंड ओडिसा इस साइड में बहुत ज़्यादा फेमस है तो आप जो है इस मंत्र का प्रयोग किस तरह से करेंगे यह ध्यान से सुनेंगे वीडियो को skip करके नहीं देखेंगे उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए है पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को प्रेस करके all notification on कर देंगे और जितने भी हमारे दर्शक है सादक है याद रखिए आपको हम फ्री में इतने अनमोल मंत्र दे रहे हैं तो आप लोगों का करतवे बनता है ऐसान फरामोस ना बने हमारे वीडियो पर कमेंट करें लाइक करें वीडियो को शेयर करें और सबसे पहले याद रखिए जितने हमारे दर्शक सादक है आप सभी को बताना है कि आपने हमारे कौन से कौन से मंत्र का प्रयोक किया उससे आपको क्या रिजल्ट मिला इस वीडियो में कमेंट करके बताना है और सभी के कमेंट में पढ़ने वालों तो याद रखिए आप जितने भी सादक और दर्शक है जिन लोगों ने भी हमारे सोयम सिद्ध बंगाली मंत्रों का प्रयोक किया कौन से मंत्रों का प्रयोक किया किस किस पे किया क्या क्या रिजल्ट रहा है उस सब लिखना है 10 लोगों का किया है तो 10 लोगों के बारे में अलग-अलग कमेंट करके आप मुझे बताएंगे कि किस के लिए क्या प्रयोग किया था उसमें क्या रिजल्ट आया दूसरे के लिए आपने क्या प्रयोग किया उसमें क्या रिजल्ट आया आप लोग बताएंगे और हमारे वीडियो आप लोगों को कैसे लगते हैं वो बताएंगे और किस विशे पर मैं वीडियो बनाऊँ वो भी आप कमेंड करें तो उस विशे पर मैं वीडियो बनाऊँगा आप किस तरह के मंत्र चाते हैं कौन से साधना का मंत्र चाते हैं कौन से कात्री का चाते हैं, कौन तरस्त्र का चाते हैं, और किस रोग पे, किस बीमारी पे, किस साधना से संबंदी चाहिए, आप कमेंड करें न, तब मैं बनाऊंगा आपकी डिवांड को देखते हुए, तो चलिए, आज का वीडियो हम चालू करते हैं, स्किप करके ना देखें, मैं समझाऊंगा नहीं इसके बाद, जैसे मान लीजे किसी व्यक्ति के घर आप जा रहे हैं, उसके घर पे टोनी का साया है, ठीक है, सबसे पहले तो आप समझ लो कि ये मंत्र किस किस पे काम आता है, ये आता है, डाकीनी को, शाकीनी, हाकीनी, परचारीनी, टोनी, टोनी, टोनी की विद्या, इतने प्रकार पे ये मंत्र काम आता है, लेकिन याद रखें, ये जो मंत्र है, ये मंत्र केवल भगाने के काम आता है, उनको ना तो खतम करेगा, ना उनको तकलीब देगा, उनको इस मंत्र के उच्चारन से, इस मंत्र की क्रिया से उनको तकलीब होती है, और वो वहाँ से भाग जाते हैं, तडपते हैं, यह एक चोटिल मंत्र की तरह है, आप समझ सकते हैं, तो इसका प्रयोग करने से वहाँ पर यह जो सब चीजे होगी, वो वहाँ से भाग जाएगी, ले वो टोनी के पास चले जाएगी, ठीक है, क्योंकि वो विद्या वहां रहेगी, उस पे अगर ये मंत्र का चोटिल होगा, तो टोनी को तकलीब होगी, तो खुदी अपनी विद्या को खीच लेगी, तो ये भी एक डाउट आपके मन से अभी किलियर हो गया होगा, तो इसका प् पाटी को खरीद कर देखập होगी, तो तो आपके ऊपर असर हो जाएगा, पानी उसके घर का ले सकते हैं, पानी में कोई दिक्कत नहीं, एक गलास पानी picking में आप हल्दी पाउडर दालेंगे जो अपने साथ लेकर गए है इस मंत्र को आपको 11 बार पढ़ना है 11 बार पढ़ने के बाद उस घर में छिड़क देना है तो छिड़क दोगे तो क्या होगा वहां पर यह जो भी इस तरह की जो भी चीजे होगी वहां से भाग जाएगी उ अगर उसके घर में अल्रेडी बंदन लगा होगा क्या होता है अकसर लोगों के घर में यह इस तरह के भूद प्रेतो का सायह होता है लोग क्या करते हैं चोटे मोटे तांत्रिकों को बुलाते हैं आप चोटा मोटा तांत्रिक आता है वो क्या करता है यह सब चीजों को हटाने के बजाए वो क्या करता है सीधा घर का बंदन कर देता है उसको जीतना नौलेज है वो उतना ही काम करेगा है ना वो क्या करता है चीजों को शुद्ध नहीं करता है मतला है उसके घर में जो चीजे है उसको कात्री प्ानी डालना चैए अस्त्र चलाने चाहिए या चोट Wash वह यह सब नहीं करता है मैं और भाँ around कि दूगा तो अगर वो बाहर नहीं जैपाएंगी तो और जादा एग्रेसी हो जाएंगी मतलब घुसेल हो जाएंगी देखिए अगर आपको एक कमरे में बंद करकर रख देंगे तो आपको घुसा नहीं आएगा चिड़ चिड़े हो जाएंगे आप क्योंकि घर के अंदर ही अगर आप बं बंदन लगाए और उसके उपर अगर आप ये मंतर का प्रयोग करके आ जाएंगे तो उस घर का जितने भी लोग रहते उस घर में उस घर के सभी सदस्यों का जीना हराम हो जाएगा और आपको फोन आएगा उल्टा की भाई आपने क्या कर दी आप करके गए तब से तो हमार और तब्यत ख़राब होगे हम तो बहुत परेशान होगे तो ऐसा होगा तो याद रखिए आप समस्या से कैसे निपत होगे मानलीजे आप जिसके घर जा रहे उसके घर पे पहले से बंदन लगे हुए है तो आप आपको क्या करना है सबसे पहले बंदन को काटना है और चंद्रहास अस्त्र बहुत जादा अच्छा रहेगा क्योंकि ये हरे एक बंदनों को बारीकी से काटता है चंद्रहास अस्त्र आपको बता दू चंद्रहास अस्त्र जो है रावन के पास था और रावन को चंद्रहास अस्त्र किस ने दिया था बाबा भोले नात ने भगवान शिव जी ने दिया था प्रसन्न होकर रावन को जो है चंद्रहा सस्त्र दिया था और इसी लिए रावन के पास चंद्रहा सस्त्र था करके देवता भी रावन से डरते थे तो ये बात है तो आप समझ लीजे जब रावन के पास चंद्रहा सस्त्र था तो देवता भी डरते थे तो ये चंद्रहास अस्त्र कितना powerful होगा अपने आप में इसलिए मैंने कल आपको ये मंत्र दिया है चंद्रहास अस्त्र का अब आपको क्या करना है मान लिजे आपने ये तीनों में से कोई भी अस्त्र चला लिया उसके बाद आप कोई भी कात्री चला लो, बंगाली कात्री चला लो, मध्यमा कात्री चला दो, विरोधी कात्री, कोई भी एक कात्री चला दो, अब खात्री चलाने के बाद यह जो मंत्र में ने दिया है इस वीडियो में, इस मंत्र को जल के उपर हल्दी मिलाएंगे, जल में और जल के उपर 11 बार अभी मंतरित करेंगे और घर पे छिड़क देंगे तो क्या होगा उस घर में जो टोनी है जो भी चीजे है वो पूरी तरह से बाहर भग जाएगी बंदन कटा तो बाहर निकलेंगी और आप ये पानी छिड़कोगे तो उनको चोटी लोगा तो और बाहर भाग जाएगी मतलब उस घर में रुकेंगी नी कोसो दूर चले जाएगी उसके बाद क्या करना है आपने जल छिड़का जल छिड़कने के बाद जो कील वाला बंदन जो दिया है मैंने घर सुरक्षा का उससे उनका घर बंदन कर दो या कोई और मंत्र है तो उससे बंदन कर दो अगर आपको घर बंदन के और मंद्र चाहिए तो वो भी मैं ढाल दूँगा तो घर बंदन करिगे गर बंदन के बाद उनके घर की सुरक्षा हो जाएगी तो तब आप क्या करेंगे मतलब आप उनको उनको जल अभी मंद्रिट बाहत दे देंगे दे देंगे और चोता जो जल है वो घर बंदन का कर देंगे मतलब उनको बोलना है पहले जाएंगे ये एक नंबर का जो जल है अस्तर का ये पूरे घर में छिड़क दो उसके बाद आपको बोलना है ये जो कातरी का जो जल है ये आप पूरे घर में छिड़क दो उसके बाद गर बंदन का है वो आप देंगे और बोलेंगे इसको घर में पूरा रिंगन बना दो तो घर बंदिश हो जाएगा या और भी दूसरे चीजे होते हैं घर बंदन के हो चाहिए तो आप कमेंड करें मैं बताओंगा उस बारे में अब मैं आपको इसका और एक प्रयोग बता रह याद रखिए तब आपको कोई अस्त रखा जल उसको पिलाना है उसके पुरे शरीर में छिड़कना है और इसनान करने के लिए भी दे देना बोलना बाद में इसनान कर लो ठीक है याद रखिए कैसे जैसे कोई विक्ति है वो आया उसको क्या करेंगे आप सबसे पहले अग कात्री मंत्र भी अभी मंत्रित कर देंगे एक ही जल में अस्त्र एक ही जल में आप ये कात्री मंत्र अभी मंत्रित कर देंगे और बोलेंगे ये पानी आप पी लो और इससे स्नान कर लो ठीक है वो जब इस्नान करके पानी वानी पी के स्नान करके जब आएगा उसके बाद जो और उसमें आप क्या दालेंगे मालूम है सोचिए क्या दालेंगे एक लॉंग लेना है और उस लॉंग को जलाना है जलाने के बाद जो उसकी राख होगी वो राख उस पानी में दालना है और इस मंत्र को पाच बार अभी मंत्रित करना है और उसको बोलना है ये पी ले तो क्या होगा उसके शरीर में जो चीजे होगी हाकीनी डाकीनी शाकीनी वो सब उसके शरीर को छोड़के भाग जाएगी उसके बाद क्या करना है आपको एक निम्बू लेना है और जो व्यक्ति है पीडित व्यक्ति उसके सर के उपर पकड़ना है निम्बू को और शरीर के दो हिस्से ना एक राइट हैंड और एक लेफ्ट हैंड तो पहले जो है तीन बार राइट हैंड के तरब से लेफ्ट पैर तक नीचे उतारेगा और दूसरे दूसरी बार जो है अपने लेफ्ट साइट के हाथ और पैर से उतारेगा ऐसे तीन बार लेफ्ट की तरब स पहले राइट से शुरुवात करेगा और बाद में लेफ्ट की तरब से तीन बार फिर उतारेगा ऐसा छे बार उतारना है इतना आपको रिपीट रिपीट बताना पड़ते हैं क्योंकि आप फिर बार बार कमेंड करके परिशान कर देते हैं तो आप समझ गे तीन बार मुख्य दवार है जहां से घर के अंदर प्रवेश होता है मैं गेठ नहीं बोल रहा हूं आंगन का बनाना चाहते हैं तो आप कमेंड करके बताएं मैं तावीज कैसे बनाते हैं कौन से कौन से तावीज होने चाहिए किस किस तरह से होने चाहिए उसके ओपर वीडियो बनाऊंगा तावीज के कई सारे वीडियो बनते हैं कम से कम सो से ज्यादा वीडियो बनेंगे लेकिन हर ता मंत्रों का प्रयोक्या क्या अनुभाव रहा है वो भी कमेंट करके मुझे जरूर बताए आशा करता हूँ आज का वीडियो अच्छा लगा होगा फिर मिलूँगा किसी और वीडियो के साथ तब तक के लिए आप सभी को जैमा मतंगी, जैमा ची नमस्ता, जैमा बगला मुखी